ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है, सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
Dosto WhatsApp ने अपने privacy policy को फिर से, जी हाँ दोस्तों, वो पुराना वाला नहीं, फिर से एक नया अपडेट आ चुका है और अपने privacy policy को बदलाव करते हुए हम सभी के लिए WhatsApp नया अपडेट रोल आउट कर दिया है। WhatsApp के जो पुराना privacy policy update आया था, क्या आपने उसे एक्सेप्ट किया था? तो आपके मुसीबत का क्या? अगर आपने उसे नोट नाउ कर दिया था तो अब क्या होगा आपका? सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो बिना किसी देरी किए आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप सभी अपना WhatsApp ओपन करोगे तो आपको इस तरीके से एक मैसेज देखने को मिलेगा। तो ये मैसेज क्या है और ये जो मैसेज है वो किनको किनको देखने को मिलेगा और किसके किसके पास ही ये मैसेज आएगा, तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। ये जो मैसेज आप सभी को दिख रहा है ये आप सभी के WhatsApp के अंदर 15 मई तक रहेगा। फिलहाल मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आपके WhatsApp के अंदर ऐसा मैसेज आ चुका है और नहीं भी आया है तो भी आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, सारे सवालों के जवाब यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये मैसेज आ गया है तो आपको इसे एक्सेप्ट करना है और अगर आप इसे एक्सेप्ट नहीं करोगे, चाहे तो आप इसे आज करो, कल करो या 15 मई से पहले करो। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने अपने ट्विटर पे साफ-साफ हिंदी शब्दों में इन्होंने लिख कर बताया है कि आप सभी को 15 मई तक समय है, आप हमारे नए privacy policy update को एकदम ध्यान से पढ़ने का बहुत सारा समय दिया गया है। अब यहाँ पे ये जो अपडेट आई है दोस्तों, इससे आपकी सारी की सारी मुसीबतों का समाधान हो चुका है। जितने भी कंफ्यूजन थे WhatsApp की प्राइवेसी को लेकर, वो सब के सब आपका सॉल्व हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ पे टैप टू रिव्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप सभी को दिख रहा होगा कि अपने नए privacy policy update के बारे में इन्होंने पूरा तरीका से अपडेट ला दिया है। यहाँ पे सबसे पहले इन्होंने मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपडेट लाया है और वो है आप सभी का we can't read और listen to your personal conversation. इनका ये कहना है कि आपका जो भी चैटिंग है, कॉल है, ना वो हम सुनते हैं और ना ही उसे पढ़ते हैं। जो भी आपका चैटिंग है वो आपका एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है और ये आपका कभी भी चेंज नहीं होगा। तो ये आप सभी का सबसे बड़ा मुसीबत था दोस्तों, जो WhatsApp ने कंफर्म कर दिया है कि हम आप सभी के ना पढ़ते हैं और ना सुनते हैं, और ये जो आपका है वो कभी चेंज नहीं होगा। इतना अपडेट WhatsApp ला रहा है और अपने बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए ये वाली अपडेट बेसिकली लॉन्च करी जा रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अब आप शॉपिंग का मज़ा ले सकते हो। और ये जो अपडेट में इन्होंने बताया है कि आप सभी चाहते हो बिजनेस कन्वर्सेशन से बात करना, बिजनेस वालों से बात करना, बिजनेस चैट करना चाहते हो तो ही करो, ये आपके ऊपर है। अगर आप नहीं चाहते हो तो आप मत बात करो, ये इट्स डिपेंड ऑन यू कि आप बिजनेस कन्वर्सेशन से बात करोगे या नहीं करोगे। तो यही फाइनली अपडेट है दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि राहुल गांधी का तो कैरियर बनने से नहीं रहा। जो भी ट्रांसलेटर हैं वो उनके जो भी ट्रांसलेट होते हैं, शब्द होते हैं, उनका ट्रांसलेट नहीं कर पाते हैं।
And we have all heard these grand promises. We have all heard these grand promises. Ah, ah, yes. Don't make me prime minister, he says. Make me the chowkidar. No, no. Don't make me prime minister, he says. Make me the chowkidar.
और WhatsApp को भी लगा कि ये जितने भी वीडियोज बनाकर
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है, सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
हमारे प्राइवेसी पॉलिसी का एकदम तहस नहस कर दिए, कुछ और मीनिंग था हमारा और कुछ और बता दिए, ये मेरा ओपिनियन है। तो उन्होंने किया क्या है, अपने नए प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट को पूरा एकदम हिंदी में ट्रांसलेट करके बता दिया है, क्योंकि यू का मतलब तुम भी होता है और आप भी होता है। तो उन्होंने अपने कैरियर को बचाते हुए साफ-साफ हिंदी में अपने प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट को अपडेट कर दिया है। अगर आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका दूसरा लाइन आ जाएगा और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आ जाओगे तो आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करने का ऑप्शन दे देगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसे 15 मई से पहले एक्सेप्ट कर लेते हो तो ही आप 16 मई से अपने WhatsApp को इस्तेमाल कर पाओगे। अदरवाइज जैसे आपका WhatsApp डीएक्टिवेट रहेगा तो आपका WhatsApp बंद हो जाएगा। तो आपको इसे एक्सेप्ट करना ही है और कर देने में ही अच्छा है, क्योंकि अपने जितने भी टर्म्स एंड पॉलिसी है उसे इन्होंने साफ-साफ हिंदी में लिख दिया है, तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। तो फिलहाल मैं आप सभी के सामने इसे एक्सेप्ट कर देता हूँ। ये देखिए, जैसे ही मैंने यहाँ पे एक्सेप्ट कर दिया तो ये मेरा यहाँ से गायब हो गया है। आप सभी से एक सवाल किए थे कि क्या आप सभी ने इसे एग्री कर दिया था या नॉट नाउ किया था। तो अगर आप सभी ने एग्री कर दिया था तो आपको ऐसा मैसेज आपके WhatsApp के अंदर नहीं आएगा, क्योंकि आप सभी ने पहले ही एग्री कर दिया था। और अगर आपने नोट नाउ कर दिया था तो आपको ऐसा मैसेज देखने को मिलेगा। और इसे एक्सेप्ट करने का जो डेडलाइन है वो है आपका 15 मई 2021 तक। तो आप इसे आराम से पढ़कर एक्सेप्ट कर सकते हो। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सभी को हमारा ये वीडियो आपके सारे सवालों के आंसर दे दिया होगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।